दोस्तो साधी सीजन स्टार्ट हो गए हैं और आप सभी जाने वाले हैं पारलर फेशल करवाने लेकिन वहाँ पर कितना इंवेस्ट करना पड़ता है तो एक बार घर पर फेशल करकर देखें और यह जो फेशल है वह विंटर सीजन फेशल है आप कभी किसी पारलर में चले तो वह बिंटर सीजन का अप मालिष किजिए आपकी स्कीन में आजाएगी आपकी स्कीन चमकने लगेगी दाग धबे मिठने लगेंगे बिलकुल कलर हो जाएगा कोई भी कह देगा कि आप पारलर होकर आएँ हो अपने चेहरे का फेशल करवाकर आये हो मैं नहीं आपर आद कर रही हूं आप चाहों तो इसे मिक्सर में भी ग्रेंड कर देते लेकिन छोटा पीस था इसलिए मैंने इसे चम्मज की हेल्प से ही अच्छे से पीछ रही हो आपको बता दू दोस्तों कि बनाना की जो चिकना हाट रहती है ना बनाना में इतने मल्टी विटामिन्स होते हैं ऑपकोर माघ्रा में होता है यह एतने मल्टी विटामिन्स होते हैं जो आपकी फेस को बिल्कुल चिकना करेगा शिल्की करेगा अपर किपड़ों को ने कि लिए यह जैसे on ना यूज़ की है कुछ इंग्रेडियंट इसमें डाले जैसे कि मैंने सेकेंड डाला है जो कि अपने पोर्स को भी ओंट करेगा फिर उसके बाद कलोस कर देगा हम ने यहां पर रेडिमेट अलोवेरा जल लिया है आप चाहे तो फ्रेस्ट रिज़िएर दोस्तों आपको बता यूज़ करते हैं एलोवेरा पिंपल्स को मिटाता है साथ इसाथ आपकी विंटर सिजन में आपकी स्कीन को ड्राय नहीं होने देगा मालिश करने के बाद आपके दाग दबे मिठा देगा बहुत अच्छे से अगर आपका पिंग्मेंटेशन होगा रिंकल्स होगा चाहियां ह होगी जो भी प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम मिटा देगा थर्ड इंग्रेडियंट मैंने यहां पर यूज़ किया है को कुने टॉइल थोड़ा सा आदा चमाज के करीब आपकी जानकारी के लिए बता दू कि जो को कोने टॉइल है को कोने टॉइल आपकी इसकी स्कीन को शाइन लाता है आप की इसकीन में फेशल के बाद जब कर लोगे ना तो यहां लगेगा आपकी स्कीन चमक रही है बहुत ज्यादा सांदार इसके से करना यह इसे ले लेना है और अपने फूड़े फेस पर गर्धन पर गले पर आप चाहो तो आफों पर भी करकर द बनाना है तो आपको यूज करने में थोड़ा चिपचिपा लगेगा दोस्तों लेकिन एक बार करके देखिए अनुबहों मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा कहीं भी शादी में जाने के तीन दिन पहले आप करें और इसका रिजल्ट देखिए ठेंक्स पर वाच